मुंदुस्तान की आवाज में आप सभी का स्वागत है। मैं हूँ आपका गोस्त मुहमद मुकीम शेख। आईए देखते हैं आज के मुख के समाजा। इसके विप्रीत कॉंग्रेस कमेटी के पूर्व राष्ट्री अध्यक्ष और वर्तमान सांसद राहूल गांधी के कद को हमेशा कम करके आवाम के सामने पेश किया जा रहा है। मंत्री विधायक वर्षा एकनाथ गायकवार, मुंबई कॉंग्रेस महसचिव वसीन जावेद खान, मुंबई कॉंग्रेस कमेटी महिला अध्यक्ष अनीशा बागुर। इशान्य मुंबई जिला कॉंग्रेस कमेटी के अध्यक्ष अब्राहम रोयमनी के मार्ग दर्शन में इशान्य मुंबई जिला महिला कॉंग्रेस कमेटी की अध्यक्ष रीना पाटिल के सयोजन में गायकवार नगर वार नमबर 144 ने जी न्यूस टीवी चैनल के खिलाफ मोर पत्रकारिता को अपने कबजे में लेने के लिए केंद्र की सरकार के खिलाफ कॉंग्रेस की महिला कार्य कर्ताओं ने जमकर नरेबाजीकर केंद्र की भाजपा सरकार और चैनल का जोरदार तरीके से विरोध किया। मुँबई कॉंग्रेस रोजगार एवं स्वयन्म रोजगार सेल अध्यक्ष और इशान्य मुबई जिला कॉंग्रेस कमेटी के उपाध्यक्ष डॉक्टर सत्तार खान और जिला सेवा दल के अतिरिक्त मुख्य संगठक मुखमद मुकीन शेक ने मुच्चा में शामिल महिला का करताओं को धर्ना प्रदर्शन का तरीका सिखाया मोचा के समापन पर गुलशन भी डॉक्टर सत्तार खान ने सभी का तहे दिल से आभार व्यक्ष किया इशान्य मुंबई जिला महिला कॉंग्रेस अध्यक्ष रीना पाटिल ने पत्रकारों को संबोधित करते हुए कहा है तो गाली में हर वार में हर गॉंबई में जाहा जाह रहंगे वह सब सारी जगह में हम दे लेंगे सुझने है कि उतना गलक्त क्यों किया इसके वजजे से आंद unified रहें ना itla drills रहें लेकिन लोगों को मतलब समझना चाहिए कि मतलब जीन एतना जाने के लिए हम लोग जमीन दर्स के उत्रे हैं आज का अंदलन ने कहां पर हो रहा है और कौन-कौन लोग इसमें सहवाजी वे आपके साथ आज का जो अंदलन हो गया है हमारा जो दिल्ली से हमारी जो आधरनी राष्टी अद्धिक्षे नेटा डिसोदा जी और मुंबई मह जिल्ला कंग्रिस की अद्धिक्षा अनिशा बागुल जी उन्होंने जो आदेश दिये हो आदेश के माहितर पर हम लोग ने यह आपर निश्यदा और अंदोलन ले लिया है इसके लिए हम लोग ने की कि वो सब लोगों को यह जो वाड़े वन खोटी वर घ्यामी से हमारी शननन्दा जी है हमारी तालूक अद्धेश अवड़े देख्षा अङे अपना होजा है सब हमारी टीम है अमारी अप यह जिल्ला की वाइस प्रेसिडटर नसीमा कुरेशी जी है सब लेडी जो यहां पे उत्रें है यह विवाग के हैं मतलब यह विदान सभा के हैं भी लोगों को मालुम है जो घर पे बैथते हैं जो मतलब छोड़े घर पे रहते हैं मारके के इन लोगों किस created सब किया टी ली पर मालुव संटसे परूस तो आपने आज भी देखिए कि कॉंग्रेस के जो विदाहेक है वो तो सब सही जगपे है वो तो किदर फूटे नहीं है रही बात सिउसे ने कि तो उनलों के लीडर है उनलों पर ले लेंगे लेकिन हमारी जो नेता हुए उन्होंने सबको बराबर हैंदल करके अपने के हम लोग सो जन 1– мар्ता हो के हम सब एक्षाय करके अइसे करके हम लोग काम कर लें जमिन तरके उतर के हमारे सब मेला है वैसे ही काम कर लो है अचल क्या है जूट जो है एक जूट दस जगह पर जब बूलेंगे तो दस लोगों को 11 को पताश haft score बन जाती उसकी कि भाई हाँ यह दस लोग बोड़ रहे तो गलत नहीं है शायद यही सही है तो ऐसी बाते करना और अपना जो आशा है तो भुना कर लेना यह भाजपा का काम है और वो बकु भी निभा रहे हैं राहुल गांदी जैसे लिखे पड़े इंसान राज नितिग्य है वो भी कोई कमजोर नहीं है लेकिन डेम और रोलेशन करना उनको कमजोर आकना ताके हमें बहुत ओशार है यह दिखाना भाजपा ने बार-बार यह शुरू किया है और यह जल्दी ही बंद हो जाएगा मैं आप लोगों के चैनल के माधियम से कह रहा हूं कि हमारे कॉंग्रेस के पदादीकारी है हमारी महिलाए जो है कॉंग्रेस की कॉंबई कॉंग्रेस की यह इनका जो मंचा है पूरा होने नहीं देगी वो बंद कराके रहेगी क्या पीस मुद्दे को और आगे ले जाने वाले कि इस तरह से बीमसी मुंबई महानगर पालिगा का चुना हो है कहीं नहीं कहीं कोई भढ़काऊं मुद्दे को देख करके जो है ओटो की राजनिती की जा रहे तो किस तरह से आप लोग आगे इस मुद्दे को बढ़ाएं गया यह मुद्दा तो हमारा शुरूई रहेगा जब तो कुम हाफिनामा लिखर नहीं देते हैं आगे आप लोगों ने देखा होगा हमारी महिला जो अधियाक्षा एरिना पाथिल मेडम इनको जिस तरह अनिशा भागू मैडम जो महिला मुंबई के अधियक्षा है इन्होंने आदेश दिया कि आप शब्राएं में इस तरह के घरने अंदोलंग शुरू रखें महिलाओक के साथ मिलकर यह हम उसी तरह भाई जटाब इनके निर्देश के अनुसार यह दरने अंदोलन शुरू रखने वाले हैं जब तक यह इनकी दादागिरी बंद नहीं होगी रीना पार्टिल मैडम को तो मैं 200 साल से जानता हूँ कॉंग्रेस की एक सच्ची सिफाई के नजर से मैं उनको देखता हूँ हमारी बहन है दिन हो रात हो वह काम कॉंग्रेस पार्टी का करते रहती है उनके यहां कभी भी आप फोन करके चेक कर लिजिए और कोई काम किसी का अटका हुआ है फोरन हाजिर हो जाती है और यह उनको थोड़ा भी तकबूर या घमन नहीं है है कि हमको अभी फोन किया और प्रोग्राम में बुला लिया कुछ नेता लोग ऐसा करते हैं कुछ कारे करता भी करते हैं कि आपको पहले नहीं बताया दो दीन चार दिन पहले लेकिन रेना पार्टी मैडम में एक आसी आता है हमारी को भी महिला हो या हमारी जैसे पूरुष कारे करता भी हो इन्होंने कभी भी फोन के आए तो उन्होंने अच्छा ही रिस्पॉंस दिया और वो पार्टी की एकडम सक्री ये कारे करता है मैं तो कहता हूं ऐसे महिला को हमारे पार्टी के आकावने कीर देकर कार्पोरेशन में भेजना बहुत जोरुरी है झाले